कि फेंका हुआ हर ताश जुआ का नहीं होता, उठा हुआ हर हाथ दुआ का नहीं होता, बुझ जाता है दीपक कभी कभी खुद की गलतियों से भी, कसूर हर बार हवा का नहीं होता, कसूर हर बार हवा का नहीं होता। जी हाँ दोस्तों, आपको लेना है सही डिसीजन। ये जो टाइम है, ये जो समय है, बहुत कीमती है आपके लिए। अभी जो डिसीजन आप ले लेंगे कि कौन से एग्जाम की तैयारी करनी है, किस किस एग्जाम को आप साथ में पास कर सकते हैं, आपकी एबिलिटी, आपकी जो कैपेसिटी, आपकी योग्यता, क्षमताएं क्या है, तो अभी उनको देखते हुए, आपकी सिचुएशन को देखते हुए आपको कौन से एग्जाम की तैयारी करनी है ताकि आप अपना सिलेक्शन पक्का कर सके, यह डिसीजन आपको लेना है। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करते हैं इसी टॉपिक पर। Hello friends, welcome back to my channel class with doctor Dharmen Verma और मैं हूं आपका दोस्त docter dharmen. जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पर। जी हाँ, अब देखिए REET का एग्ज़ाम है 25 अप्रैल को होने वाला है, क्योंकि REET की जो डेट है, एग्ज़ाम डेट, वो डिसाइड हो चुकी है और इसी के साथ कयास लगाए जा रहे हैं कि School lecturer की वैकेंसी भी बहुत जल्द आने वाली है और साथ ही College lecturer है उसकी वैकेंसी भी आ चुकी है, फॉर्म भराए जा चुके हैं। अब इंतज़ार है तो केवल उसके एग्ज़ाम डेट का। अब यहाँ पर कन्फ्यूजन ये कई कैंडिडेट्स को कि तैयारी किसकी करें, क्या REET की ही करें या फिर REET के साथ School lecturer या College lecturer की भी तैयारी कर सकते हैं, या फिर तीनों में से एग्जाम पर ज़्यादा फोकस करें और क्या तीनों की ही साथ साथ तैयारी कर सकते हैं। तो बहुत सारी दिक्कतें, बहुत सारा कन्फ्यूजन है, उस कन्फ्यूजन पर बात करेंगे। मैं आपको अपना अनुभव, अपनी सलाह आपको दूंगा, एडवाइस आपको दूंगा। चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस टॉपिक को। उससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट, यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक कर लीजिएगा ताकि मेरे और आने वाले अच्छी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे, उनका लाभ बेनिफिट आपको मिलता रहे। तो लीजिए साथ ही शुरुआत करते हैं आज के इस टॉपिक की। तो जी हाँ दोस्तों, बात करते हैं तीन एग्जाम। जी हाँ दोस्तों, तीन एग्जाम के बीच में जो कैंडिडेट्स हैं वो उलझे हुए हैं। REET के साथ ही फर्स्ट ग्रेड यानी कि स्कूल जो लेक्चरर का एग्ज़ाम है उसकी भी विज्ञप्ति आने वाली है, ऐसा लोग कह रहे हैं। साथ ही College lecturer की वैकेंसी भी आ गई है। जी हाँ दोस्तों, अब तैयारी किसकी करें, क्या REET की करें, फर्स्ट ग्रेड की या फिर College lecturer की? बहुत सारी दिक्कतें हैं, दुविधाएं, मन में असमंजस की स्थिति पैदा हो चुकी है कि यार करें तो क्या करें, समझ में नहीं आ रहा। जी हाँ दोस्तों, तो चलिए आज इस पर हम बात करते हैं अच्छे से और मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से आपको तैयारी करनी चाहिए। तो देखिए स्टेप बाय स्टेप चलते हैं, दो तीन एंगल से मैं आपको बताऊंगा, दो तीन तरीके, दो तीन दृष्टिकोण से मैं आपको समझाऊंगा कि आपको किसकी तैयारी करनी चाहिए मेरे ख्याल से, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं तो REET जो है वो 25 अप्रैल यानी कि 25 अप्रैल को REET होने वाली है। जो सीएम साहब है उन्होंने डेट फिक्स यानी डिसाइड कर दी है 25 अप्रैल REET के लिए। REET की बात की जाए दोस्तों तो 25 अप्रैल को लगभग फाइनल है REET एग्जाम का होना। अब यहाँ पर कई कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो REET के साथ साथ School lecturer की भी तैयारी करना चाहते हैं और College lecturer की भी तैयारी करना चाहते हैं, क्योंकि College lecturer की जो वैकेंसी वो भी आ चुकी है, उसके आवेदन भी भरवाए जा चुके हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, सबसे पहली जो मैं बात कहूँगा, यदि आप बेरोजगार हैं, यदि आप बेरोजगार हैं, आपके पास किसी तरह का कोई जॉब नहीं है और आपको तलाश है एक नौकरी की, यदि आपको तलाश है नौकरी की, जल्दी से यार मैं नौकरी लग जाऊं, कुछ भी हो, ठीक है, तो आपको मेरे ख्याल से अभी सिर्फ और सिर्फ REET की तैयारी करनी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, अपना टारगेट, अपना पूरा फोकस आपको REET एग्जाम पर देना चाहिए मेरे ख्याल से। यदि आप बेरोजगार हैं, आपको ज़रूरत है बहुत जल्दी एक नौकरी की, क्योंकि दोस्तों REET में अच्छी खासी पोस्ट है। देखिए 31,000 और संभावनाएं बताई जा रही कि ये बढ़ भी सकती है, तो 31,000 काफ़ी अच्छी पोस्ट होती है। तो 31,000 पोस्ट है REET में। तो आपको अभी फ़िलहाल यदि बेरोजगार हैं, नौकरी की बहुत जल्दी आपको ज़रूरत है, आवश्यकता है, तो आप REET की तैयारी करें तो शायद बेहतर होगा, क्योंकि एक बार एक नौकरी जब हाथ लग जाती है उसके बाद फिर आगे तैयारी करने में ज़्यादा दिक्कत नहीं आती, इतना तनाव जो टेंशन है वो काफ़ी हद तक कम हो जाती है एक नौकरी यदि हमें मिल जाए तो। यहाँ पर मैं यही कहना चाहूँगा, यदि आप जल्दी नौकरी पाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि बोले यार बहुत ज़रूरत है नौकरी की, तो आपको REET की तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि 3 से 4 महीने आपके पास हैं। आप चाहें तो पूरा ध्यान अच्छी तैयारी REET के लिए आप कर सकते हैं अभी, तो एक अच्छी केवल आपका सिलेक्शन नहीं बल्कि एक अच्छी रैंक आप हासिल कर सकते हैं REET एग्जाम में, यदि आप अभी से ही पूरा फोकस अपना REET के प्रति बनाते हैं। चलिए बात करते हैं आगे। अब देखिए कयास लगाए जा रहे हैं कि संभावनाएं ये बन रही है कि फर्स्ट ग्रेड यानी कि School lecturer की जो वैकेंसी है वो भी आने की संभावनाएं बताई जा रही है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं कहना चाहूँगा, कई कैंडिडेट्स हैं, उनसे मेरी बात हुई, उन्होंने कहा, बोले सर REET और School lecturer इस दोनों की साथ साथ हम तैयारी कर सकते हैं क्या, या फिर कई कैंडिडेट्स REET और College lecturer के साथ में तैयारी करना चाहते हैं। तो यहाँ पर मैं कहना चाहूँगा भाई देखिए, जो REET है, REET का सिलेबस और School lecturer का जो सिलेबस है उसमें दिन रात का अंतर है। इसी के साथ College lecturer का जो सिलेबस है उसमें भी दिन रात का अंतर है। यानी कि REET की यदि हम बात करें तो दोस्तों REET का जो सिलेबस है वो बिल्कुल डिफरेंट है School lecturer से भी और College lecturer से भी। तो यदि आप REET की तैयारी कर रहे हैं तो आप School lecturer और College lecturer के चक्कर में नहीं पड़े, बिल्कुल भी नहीं पड़े। मैं फिर से ये कहना चाहूँगा कि यदि आप REET की तैयारी करना चाहते हैं अच्छे से तो केवल REET की ही तैयारी करें, क्योंकि इनका सिलेबस बिल्कुल डिफरेंट है। एक पूर्व दिशा की तरफ जाता है तो दूसरा पश्चिम दिशा की तरफ जाता है। इस तरीके से बिल्कुल डिफरेंट अलग अलग इनका सिलेबस है, कहीं भी समानता नहीं कि यार कुछ जो चैप्टर है, टॉपिक है, अगर वो भी समान होते तो भी हम सोचते कि हाँ यार चलो आधी तैयारी इससे REET की हो जाएगी इसको पढ़ने पर, ऐसा भी नहीं है। इसलिए आपको सिर्फ और सिर्फ REET पर ध्यान देना चाहिए मेरे ख्याल से, यदि आपको नौकरी की ज़रूरत है। चलिए अब बात करते हैं REET के साथ में School lecturer की तैयारी, यदि आपको लगे कि भाई मुझे तो School lecturer ही बनना है या फिर मुझे College lecturer ही बनना है, यदि आप में वो सनक है, वो जुनून है, वो डेडिकेशन है इस पोस्ट के प्रति, चाहे School lecturer हो या फिर College lecturer हो, तो फिर आपको उसी पोस्ट की तैयारी करनी चाहिए जो आप पाना चाहते हैं, जो आप बनना चाहते हैं। मेरे ख्याल से अगर आपका सपना है, ड्रीम है कि यार मुझे School lecturer बनना है, मैं School lecturer इस बार निकाल सकता हूं अच्छे से, तो आप School lecturer की तैयारी अभी से शुरू कर दें। आप REET के साथ साथ कुछ टाइम School lecturer को भी पढ़ सकते हैं जब तक कि वैकेंसी नहीं आ जाती School lecturer की। यदि आप चाहें तो, यदि आपको लगता है कि हाँ यार School lecturer के प्रति आपका ज़्यादा इंटरेस्ट है बजाय REET के, तो आप School lecturer को कुछ समय के लिए अभी से आप पढ़ना शुरू कर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं REET और College lecturer. देखिए College lecturer का मामला बिल्कुल ही अलग है। College lecturer का जो सिलेबस है बहुत लंबा चौड़ा है और REET और College lecturer जो है ये दोनों विपरीत सिलेबस, यानी कि ये पूरा विषय पर विषय ही जो है आपका, उस पर आपकी पकड़ होनी चाहिए बहुत अच्छी वाली, और साथ ही राजस्थान का जो जीके है वो भी इसमें पूछा जाएगा कि इसमें College lecturer में। तो REET की बात करें तो REET का सिलेबस और College lecturer का सिलेबस बिल्कुल डिफरेंट है, जैसा कि अभी हम बात कर चुके। हाँ, राजस्थान की जीके थोड़ी बहुत आपकी इसमें जुड़ने वाली है REET में, तो वो उसका ज़रूर फायदा मिल सकता है, लेकिन फिर भी College lecturer के लिए आपको सब्जेक्ट पे बहुत अच्छी कमांड बनानी पड़ेगी और काफ़ी लंबा चौड़ा इसका सिलेबस होता है। तो REET और College lecturer की दोनों की तैयारी यदि आप करना चाह रहे हैं तो मेरे ख्याल से आपको नहीं करनी चाहिए, क्योंकि College lecturer बिल्कुल डिफरेंट है REET से। तो आपको पूरा फोकस REET पे देना चाहिए यदि आप बेरोजगार हैं, और यदि आपका सपना है, ड्रीम है कि नहीं यार मुझे तो School lecturer बनना है या फिर मुझे College lecturer बनना है, तो फिर आपको सारी चीज़ें छोड़ करके केवल School lecturer या फिर College lecturer, स्पेशली अगर College lecturer आपको बनना है तो फिर आपको इन दोनों चीज़ों को भूल जाना चाहिए। केवल पूरा फोकस, पूरा ध्यान आपको College lecturer पर ही देना चाहिए यदि आप College lecturer बनना चाहते हैं तो इन दोनों चीज़ों को भूल जाइए, REET को भी School lecturer को भी। पूरा ध्यान आप College lecturer पर अभी से देना स्टार्ट कर दीजिए यदि आपका ड्रीम है, आप चाहते हैं कि College lecturer मुझे बनना है चाहे कुछ भी हो जाए। चलिए अब बात करते हैं First grade and college lecturer. देखिए REET की हमने बात कर ली, REET के बारे में मैंने आपको बता दिया। अब कई कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो चाहते हैं कि School lecturer और College lecturer दोनों की तैयारी क्या साथ में की जा सकती है। तो यहाँ पर मैं कहना चाहूँगा कि जी हाँ, School lecturer और College lecturer दोनों की तैयारी साथ में की जा सकती है, बहुत आराम से अच्छे से आप तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि School lecturer में भी आपको सब्जेक्ट बहुत ज़्यादा पढ़ना होता है, साथ ही College lecturer में भी सब्जेक्ट बहुत ज़्यादा पढ़ना होता है।
School lecturer में ज़रूर जो फर्स्ट पेपर होता है उसकी आपको अलग से तैयारी करनी पड़ेगी, लेकिन सब्जेक्ट को देखा जाए तो आप फर्स्ट ग्रेड के लिए जो पढ़ेंगे तो College lecturer की भी उससे तैयारी हो जाएगी, या फिर आप College lecturer की जो तैयारी करेंगे उससे काफ़ी हद तक आपकी तैयारी लगभग 50% तैयारी School lecturer की भी हो जाएगी। तो आप दोनों की तैयारी साथ साथ कर सकते हैं, किस किस की, School lecturer और College lecturer की। तो इन दोनों की तैयारी आप साथ में कर सकते हैं, लेकिन REET और College lecturer की तैयारी मेरे ख्याल से आपको साथ में नहीं करनी चाहिए, एक पर ही अपना पूरा फोकस देना चाहिए, ऐसा मेरा मानना है। और वैसे भी देखिए School lecturer की बात करें तो School lecturer की अभी किसी तरह की कोई ना तो डेट आई है, एग्जाम डेट, ना ही कोई वैकेंसी से संबंधित कोई कंफर्म कोई न्यूज़ है, तो आपको ज़्यादा भ्रमित होने की आवश्यकता नहीं। मेरे ख्याल से अभी जो फ्रंट पे है, अभी सामने है REET, तो REET पर आपको पूरा ध्यान देना चाहिए यदि आपको नौकरी बहुत जल्दी प्राप्त करनी है। और यदि आपका सपना है College lecturer, तो फिर आपको पूरा ध्यान College lecturer पर देना चाहिए, ना कि REET पर। ध्यान दीजिएगा, क्योंकि School lecturer जो है उसका अभी कोई अता पता नहीं, जब आएगी तब देखा जाएगा। इसलिए आप चाहें तो REET पर पूरा फोकस अभी करें तो बेहतर होगा मेरे ख्याल से, क्योंकि आपको नौकरी की बहुत जल्दी आवश्यकता है। आप चाहते हैं कि नौकरी जल्दी से जल्दी आपको मिल जाए, तो REET पर आप अभी से ही अच्छी तैयारी करना शुरू कर दें, अच्छा फोकस आप बनाएं। और आपका सपना है अगर College lecturer बना तो College lecturer की आप तैयारी कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों दो तीन चीज़ें मैंने बताए कि एक तो यदि आपको नौकरी की आवश्यकता है तो आप REET की तैयारी करें। दूसरी बात, यदि आप REET के साथ School lecturer की तैयारी करना चाहते हैं तो थोड़ा सा समय, यानी कि जैसे आप 8-10 घंटे पढ़ाई करते हैं तो 2 घंटे, 8 घंटे आप REET को दीजिए और 2 घंटे आप School lecturer को दे सकते हैं, ठीक है। और वैसे देखा जाए तो अभी जब तक School lecturer की वैकेंसी नहीं आ जाती तब तक इसके बारे में ज़्यादा सोचना ठीक नहीं है मेरे ख्याल से, क्योंकि जब भी वैकेंसी आएगी तो आपको 3-4 महीने का समय मिलेगा इसकी भी तैयारी करने के लिए। फिर भी School lecturer पर आप कम ध्यान दें, क्योंकि अभी इसके बारे में जैसा कि मैंने बताया अभी कोई एग्जाम डेट या वैकेंसी के बारे में किसी तरह की कोई कंफर्म या पुख्ता न्यूज़ नहीं है। College lecturer की वैकेंसी आ चुकी है और मार्च अप्रैल में इसकी एग्जाम होने की संभावनाएं हैं। तो आपको अभी College lecturer बनने का सपना है तो प्लीज़ College lecturer पर पूरा ध्यान दें, अच्छे से इसकी तैयारी करें। आप आराम से इस बार अपनी सीट पक्की कर सकते हैं यदि आपने अभी से केवल और केवल College lecturer का जो सिलेबस है उसको अच्छे से पढ़ा, College lecturer पर आपने अपना पूरा ध्यान दिया, अच्छा फोकस किया, तो आप आराम से College lecturer में अपनी सीट निकाल सकते हैं। लेकिन बाकी चीज़ों पर ध्यान नहीं देना है आपको यदि College lecturer बनना है। तो दोस्तों इस तरीके से आप कर सकते हैं। और यहाँ पर एक अंतिम महत्वपूर्ण बात एक और कहना चाहूँगा कि देखिए कई कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो कहते हैं कि साहब हम REET और School lecturer दोनों को कर सकते हैं एक साथ में, या फिर हम REET के साथ College lecturer भी कर सकते हैं, फर्स्ट ग्रेड और College lecturer भी कर सकते हैं। तो दोस्तों एक ही बात मैं कहना चाहूँगा कि आप में कितनी योग्यता है, क्षमताएँ हैं, वो आप अच्छे से जानते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपकी कैपेसिटी, आपकी एबिलिटी आपसे बेहतर कोई नहीं जानता। कौन कौन से एग्जाम की आप साथ में तैयारी कर सकते हैं, कौन कौन से एग्जाम्स के जो सिलेबस है उनको आप ढंग से पढ़ते हुए आप कवर कर सकते हैं, ये आपसे बेहतर और कोई नहीं जान सकता। इसलिए आपको खुद को ही डिसाइड करना है कि आप में कितनी एबिलिटी है, कितनी कैपेसिटी है, ताकि आप कौन कौन से एग्जाम्स की तैयारी ढंग से कर सकते हैं। या आपको किसी एक ही एग्जाम पर अपना पूरा ध्यान, पूरा फोकस बनाना चाहिए, ऐसा मेरा आप सभी को सलाह है, एडवाइस है। तो दोस्तों इस तरीके से ये जो कन्फ्यूजन था बहुत दिनों से आपके दिमाग में चल रहा था, तो मैं यही कहना चाहूँगा कि आप अभी जो निर्णय लें, जो भी डिसीजन लें, बहुत सोच समझ करके लें, कहीं ऐसा ना हो कि बाद में आपको पछताना पड़े। अगर आपने अभी गलत डिसीजन ले लिया तो यकीन मानिए एग्जाम के बाद जब रिजल्ट आएगा तो सिर्फ पीटने के अलावा और आपके पास कोई काम नहीं बचेगा, फिर पछताने से कुछ भी नहीं होगा। इसलिए जो भी डिसीजन आपको लेना है अभी सोच समझ करके ले लीजिए और उसकी तैयारी आप शुरू कर दीजिए। तो दोस्तों मैंने आपको बता दिया कि आपको REET की तैयारी करनी है या फर्स्ट ग्रेड की या फिर College lecturer की। उम्मीद करता हूँ आपको बहुत सारी बातें मेरी समझ में आई होगी। जो आपको अच्छा लगे उसको आप एक्सेप्ट कीजिए, उसको आप फॉलो कर सकते हैं। अदरवाइज आपका निर्णय, आपका डिसीजन आपको खुद को लेना है। आपकी योग्यता है, आपकी क्षमता है, आपसे बेहतर कोई नहीं जान सकता। इसलिए आप खुद को पहचानें कि आप किस तरीके से कौन कौन से एग्जाम्स की साथ में तैयारी कर सकते हैं या फिर आपको किस पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए आपकी सिचुएशन के अकॉर्डिंग, क्योंकि आपकी जो परिस्थितियाँ हैं, सिचुएशंस हैं, उनको ध्यान में रखते हुए आप कैसा भी डिसीजन ले सकते हैं और आप उसकी बेहतर तैयारी करके अपनी सीट पक्की कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए बात और एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।